हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? तो शुरू करते हैं आज का एपिसोड। एपिसोड 18 श्रेया का हॉस्पिटल जाना। अब तक शिव की ओटी में ले जाते ही रेड लाइट चालू हो गई। डॉक्टर जल्दी से शिव का उपचार करने लगे। ओटी के बाहर राहुल वही लगे बेंच पर बैठ गया। उसके साथ आए दो ऑफिसर भी वहीं पर बैठ गए। उन्हें राहुल की कंडीशन और उसकी मनोस्थिति पता थी अभी कैसी है। वो उसे सांत्वना देते, सब ठीक होगा कहता है, चिंता मत करो, भगवान पर भरोसा रखो, सब ठीक हो जाएगा। राहुल कोई रिएक्ट ही नहीं करता, लगातार एक ही जगह घूर कर देख रहा हो। वो लोग भी उसकी कंडीशन से अवगत थे, उसी के साथ वहां बैठ जाते हैं। समुंदर के किनारे सब पुलिस वालों ने अपने कंट्रोल में ले लिया था, सारे ड्रग्स और वेपन जब्त किए गए थे। राका को सीक्रेट जगह पर ले जाया गया था। अब सब अंडर कंट्रोल था। जो ऑफिसर उस टीम में थे वो सब रिपोर्ट करने के लिए हेड क्वार्टर चले गए। बाकी का सब अब पुलिस डिपार्टमेंट हैंडल करने वाला था और उनने अच्छी तरह हैंडल भी कर लिया था। श्रेया का रूम। श्रेया पसीने से तरबतर थी। वो अपने बेड पर लेटी थी, उसकी आंखें बंद थी, शायद वो कोई डरावना सपना देख रही हो। अचानक श्रेया शिव कहते हुए अपनी आंखें खोलकर बेड पर बैठ जाती है। वो बहुत ही डरी हुई लग रही थी। उसने अपने अपने में शिव को मुसीबत में देखा था, जो बहुत ही जख्मी हालत में था, जिंदगी और मौत से जूझ रहा था। अब आगे श्रेया बहुत ही घबरा गई थी। उसने ये क्या सपना देखा, उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। साइड टेबल पर रखा पानी पीती है और खुद को शांत करती है। दीवार पर लगी वॉच पर टाइम देखती है तो तीनम दिख रहा था। उसका डर अभी भी कम नहीं हुआ था। वो शिव को कॉल करती है, वो ठीक है कि नहीं जानने के लिए, नहीं तो वो वही परेशान रहती। वो शिव को कॉल करती है, पर कोई कॉल को रिस्पॉन्स ही नहीं दे रहा था। वो दो थ्री बार ट्राई करती है पर अब भी कोई जवाब नहीं आता, तो अब उसे उसने देखा हुआ सपना सच लगने लगता है। वो ज़्यादा ही घबरा गई। तभी उसे ध्यान आया शिव ने उसको उसके असिस्टेंट का नो दिया था, अगर वो कभी बिजी हो या उसका कॉल अटेंड न करे तो वो इस नो पर कॉल कर सकती, कुछ अर्जेंट हो या फिर इमरजेंसी। ये याद आते ही वो जल्दी से शिव के असिस्टेंट राघव का नो ढूंढती है और उसे कॉल लगा देती है। वो बेसब्री से राघव की कॉल उठने का इंतजार कर रही थी। रिंग जा रही थी पर राघव कॉल ही नहीं उठा रहा था। राघव का घर। राघव आराम से अपने रूम में सो रहा था। उसे कुछ पता ही नहीं था क्या हो रहा था या क्या हो गया है। राघव का मोबाइल बजता है, जिसकी वजह से उसकी नींद खुल जाती है। वो मोबाइल पे देखता है तो उसे अननोन नो से कॉल आ रहा है। वो अपनी आंखों को पूरी तरह से खोलता है और टाइम चेक करता है तो तीन बजे थे। को सोचता है इतनी रात को कौन कॉल कर रहा, नो भी जाना पहचाना नहीं है, बट जरूरी कॉल समझकर उठा लेता है। आखिरी रिंग में वो मोबाइल कान पर लगा लेता और उलसाए आवाज में हेलो कहता है। उसकी कॉल उठाते हैं। श्रेया घबराई हुई आवाज के साथ उससे कहती है, हेलो, आप राघव बोल रहे हो ना? राघव के कान में जब एक लड़की की आवाज़ आती है तो एक बार नो देखता है और सोचता है इतनी रात को लड़की मुझे क्यों कॉल कर रही है। राघव कहता, हाँ मैं राघव ही बोल रहा हूँ, आप कौन?
और इतनी रात को मुझे कॉल क्यों किया है? क्या मैं आपको जानता हूँ? एक ही साथ इतने सारे सवाल पूछता है। श्रेया उसके सवाल को इग्नोर करती है और उससे कहती है, मैं श्रेया बोल रही हूँ, शिव कहाँ पर है? उनका कॉल नहीं लग रहा है। राघव जब श्रेया का नाम सुनता है तो उसकी बची हुई नींद उड़ जाती है। राघव को ही शिव ने श्रेया की इंफॉर्मेशन निकलने को कहा था और उसे पता था कि उसके बॉस श्रेया से प्यार करते हैं और श्रेया भी। कोष्टक डॉट राघव श्रेया से कहता है, बॉस तो अपने घर पर ही होंगे। श्रेया, वो मेरा कॉल नहीं उठा रहे, आप उन्हें कांटेक्ट करके मुझे से बात करने के लिए कहिए ना। मुझे बहुत घबराहट हो रही है, वो ठीक तो होगे ना? राघव जब श्रेया की बात सुनता है तब उसे याद आता है कि शिव आज मिशन पर जाने वाला था, वो भी उसके साथ जाने वाला था, पर उसकी तबीयत ठीक नहीं थी इसलिए शिव ने ही उसे आने से मना किया। वो घर आकर मेडिसिन खाकर सो गया था। उसे उस मिशन के बारे में कोई जानकारी ही नहीं थी, सक्सेसफुल हुआ या नहीं। और श्रेया की बातें सुनकर उसे भी अब कुछ गलत होने का अंदेशा हो गया था। राघव श्रेया से कहता, आप टेंशन न लो, मैं अभी पता करके बताता हूँ कि बॉस कहाँ पर है और उनसे आपकी बात करता हूँ, आप कुछ देर इंतजार करो। श्रेया बोली, ठीक है। राघव श्रेया का कॉल रख देता है और जो लोग मिशन पर गए थे उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करता है। उनमें से एक ऑफिसर उसका कॉल रिसीव करता है तो वो उसे से मिशन की ओर शिव के बारे में पूछता है, तो वो ऑफिसर मिशन कंप्लीट हुआ बताता है। उस पर राघव राहत की सांस लेता है और बॉस शिव कहा है, वो ठीक तो है ना, और बाकी की टीम भी ठीक है ना, कोई इंजोर तो नहीं हुआ ना? राघव की बात पर ऑफिसर जवाब देता है, टीम के सभी मेंबर ठीक है, बस कुछ मामूली सी चोटें हैं जो जल्द ही ठीक हो जाएगी। पर राघव कहता है, पर क्या? ऑफिसर, शिव सर को गोली लगी है, उनकी हालत बहुत खराब है, उन्हें शहर के सिटी हॉस्पिटल में ले जाया गया, उनका ऑपरेशन चल रहा है। राघव, क्या? और तुम मुझे अब बता रहे हो, बॉस के साथ कौन कौन है? ऑफिसर, दो ऑफिसर और राहुल है बॉस के साथ। राघव कहता है, ठीक है, मैं अभी जाता हूँ बॉस को देखने हॉस्पिटल। राघव कॉल रखता है और हड़बड़ी में बेड से उठकर चेंजिंग रूम में चेंज करने चला जाता है। चेंज करके अपनी कार की कीज उठाकर घर को लॉक करके बाहर चला जाता है। कार में बैठकर कर हॉस्पिटल की तरफ चलने लगता है। इन सब के चक्कर में वो श्रेया को इन्फॉर्म करना है भूल गया था। मेहरा हाउस में श्रेया के रूम में श्रेया कमरे में इधर से उधर फिर रही थी और राघव की कॉल का इंतजार कर रही थी। जब काफ़ी देर तक इंतजार करने के बाद राघव का कोई कॉल नहीं आता है तो वो उसे कॉल करती है। राघव हॉस्पिटल की तरफ जा रहा था, तभी उसके फ़ोन पे श्रेया की कॉल आती है। तभी उससे याद आता ही ही कि श्रेया उसके कॉल इंतजार कर रही है और हड़बड़ी में वो उसे रिप्ले कॉल करना ही भूल गया। वो कॉल कट होने से पहले श्रेया का कॉल उठा लेता है और हेलो कहता है। जब लास्ट रिंग में राघव श्रेया का कॉल उठता है तो श्रेया डायरेक्ट उससे पूछती है, कहाँ है शिव, क्या उनसे आपकी बात हुई?
आपने उन्हें मुझे कॉल करने को कहा या नहीं? वो ठीक तो है ना? श्रेया एक ही सांस में राघव पर इतने सारे सवाल दाग देती है। राघव जब श्रेया के इतने सारे सवाल सुनता है तो उसे कहता है, मैम आप शांत हो जाओ पहले। और वो श्रेया को अपने बॉस के लिए इतना परेशान होता देख उसे सब बताने का डिसाइड करता है। राघव श्रेया से कहता है, मैम वो एक्चुअली बॉस अभी हॉस्पिटल में है, मैं वहीं पर जा रहा हूँ उनको देखने। श्रेया शिव के हॉस्पिटल में होने की बात से घबरा जाती है। उसने जो सपना देखा था वो सच हो गया था। वो राघव से कहती है, मुझे भी उनसे मिलना है, वो कौन से हॉस्पिटल में है मुझे बताओ, मैं भी आ रही हूँ। राघव श्रेया की बातें सुनकर उनसे कहता है, बॉस सिटी हॉस्पिटल में है, मैं भी वहीं जा रहा हूँ, हम साथ में ही जाते हैं, मैं रास्ते में हूँ, आप नीचे आ जाओ, मैं आपको पिक करता हूँ। श्रेया उसे ठीक है कहती है और जल्दी से नीचे भागती है। उसे तो अपने ड्रेस तक चेंज करने का बान नहीं था, वो वैसी ही नाइट ड्रेस में विला के बाहर चली गई। राघव मेहरा विला के बाहर आकर कार रुकता है। श्रेया जल्दी से उस कार में बैठ जाती है और राघव कार को हॉस्पिटल की तरफ मोड़ देता है। थोड़ी ही देर में दोनों हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। कार से निकलकर हॉस्पिटल के अंदर इंटर होकर रिसेप्शनिस्ट से शिव के बारे में पता लगाकर वो दोनों पांच फ्लोर पर जहां पर शिव का ऑपरेशन चल रहा था वहां पर पहुंच जाते हैं। ऑपरेशन रूम में शिव के सीने के पास जो गोली लगी थी उसे डॉक्टर ने निकल दिया था और टिचेस लगा दी थी। ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया था पर 48 घंटे तक कुछ नहीं कह सकते थे जब तक शिव को होश न आ जाए। श्रेया और राघव के ऑपरेशन रूम के बाहर पहुंचते हैं ही ऑपरेशन रूम की लाइट ग्रीन होती है। जब सारे लोग देखते हैं कि ग्रीन लाइट हो गई तो सारे उस रूम के दूर के पास चले जाते हैं। श्रेया और राघव भी उसी तरफ चल देते हैं। डॉक्टर रूम से बाहर निकलते हैं। राहुल आगे बढ़कर डॉक्टर को रोकता है और पूछता है, अब शिव कैसा है? क्या वो अब खतरे से बाहर है? क्या अब मैं उससे मिल सकता हूँ? वो लगातार एक के बाद एक सवाल डॉक्टर को पूछ रहा था, उन्हें बोलने का मौका ही नहीं दे रहा था। तभी राघव राहुल के कंधे पर हाथ रखकर उसे शांत रहने के लिए कहता है और बोलता है, उन्हें बोलने तो दे, तू लगातार एक के बाद एक सवाल कर रहा है। तभी राहुल को अपनी गलती का एहसास होता है। वो डॉक्टर को सॉरी कहता है और उनके बोलने का इंतजार करता है। डॉक्टर कहते, it's okay mister Rahul, mister Singhania का ऑपरेशन सक्सेसफुल हो गया है, बस जब तक उनके होश नहीं आता तब तक कुछ कह नहीं सकते, उनको 24 आवर्स अंडर ऑब्जर्वेशन में रखना होगा। गोली उनके हार्ट के बिल्कुल पास में लगी थी, बट भगवान का शुक्र है कि वो अब बिल्कुल ठीक है, बट 24 आवर्स के लिए उन्हें हमें ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा। राहुल, श्रेया, राघव और उन्हें साथ में दो ऑफिसर सब राहत की सांस लेते हैं, पर 24 आवर्स शिव को ऑब्जर्वेशन में रखना और उसका होश में आना बहुत ही जरूरी था, इसलिए सब थोड़े परेशान हो गए थे। वो सब डॉक्टर्स को थैंक यू कहते हैं। श्रेया डॉक्टर से शिव को देखने की परमिशन मांगती है। पहले तो डॉक्टर उसे मना करते हैं, पर उसके बार बार फोर्स करने से उसे पूरी सेफ्टी के साथ शिव को मिलने की इजाज़त दे देते हैं।
श्रेया के डॉक्टर से बात करने से वहां मौजूद सबका ध्यान उसकी तरफ चला जाता है, पर श्रेया इन सबसे बेखबर उसे शिव की बहुत चिंता हो रही थी। उसके बेचैन दिल को शिव को देखने के बाद ही चैन मिलने वाला था। राहुल श्रेया को देखकर राघव की तरफ देखता है, जैसे उससे पूछ रहा हो ये कौन है। राघव उसको अपनी तरफ देखता देखकर समझ जाता है वो क्या जानना चाहता है। वो उसे बाद में बताता हूँ का कहता है और शांत होने का इशारा करता है। शिव को आईसीयू में शिफ्ट किया जा चुका था। डॉक्टर ने शिव को चेक किया और श्रेया को शिव को मिलने की परमिशन दे दी। श्रेया शिव जिस रूम में था उस रूम के दूर के पास खड़ी हुई थी। उसके हाथ कांप रहे थे। उसने हिम्मत करके डोर खोला और रूम के अंदर चली गई। उसके सामने हॉस्पिटल के बेड पर शिव लेटा था। वो बेहोश था, उसका चेहरा पीला पड़ा था। श्रेया धीरे धीरे चलकर बेड के पास चली जाती है और वहां पर लगे स्टूल पर बैठकर शिव को देखने लगती है। शिव के ऐसे बेजान हॉस्पिटल बेड पर देखकर उसे बहुत दर्द हो रहा था। उसकी आंखों से आंसू की बूंद शिव के हाथ पर पड़ गई थी। वो रोते हुए शिव से कहती है, ये क्या हालत की है अपने अपनी, आपको जल्दी ठीक होना होगा, मैं आपको ऐसे नहीं देख सकती। जब मुझे आपके बारे में पता चला कि आप हॉस्पिटल में हो तो आपको पता है मेरी क्या हालत हो गई है। बहुत प्यार करने लगी हूँ मैं आपसे, अब मैं आपके बगैर नहीं जी सकती है। ऐसे ही वो बहुत देर तक शिव के पास ही बैठी रही। तभी उसके फ़ोन पे उसकी मॉम का कॉल आया। कॉल देखकर उसे याद आया कि वो सुबह इतनी जल्दी में निकल गई कि मॉम को इन्फॉर्म ही नहीं किया, वो परेशान हो गई होगी। वो जल्दी से साइड में जाके कॉल रिसीव करती है। उधर से उसकी मॉम की चिंता बारी आवाज़ आती है जो श्रेया से कह रही थी, हेलो श्रेया बेटा कहाँ हो आप, आपके रूम में भी देखा वहाँ पर भी नहीं हो आप। श्रेया कहती है, मॉम सॉरी, आपको बताना भूल गई, एक्चुअली मेरा फ्रेंड हॉस्पिटल में एडमिट है तो मैं उसी से मिलने आ गई, जल्दी जल्दी मैं ध्यान ही नहीं रहा आपको बताने का, सॉरी मॉम, आप मेरी चिंता ना करें, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैं शाम को घर आ जाऊंगी। सिया जी, और बेटा कोई बात नहीं, तुम अपने फ्रेंड का ख्याल रखना और साथ में अपना भी। नाश्ता किया कि नहीं तुमने, आठ बज गए हैं, बेटा नाश्ता नहीं किया है तो कर लेना। श्रेया, हाँ मॉम, नाश्ता अभी नहीं किया करती हूँ, आप आपका ख्याल रखना मॉम, बाय। श्रेया का कॉल रखते ही श्रेया जी अपना नाश्ता करती है और ऑफिस के लिए निकल जाती है। आज उनकी फॉरेन क्लाइंट के साथ सुबह जल्दी ही मीटिंग थी और ये मीटिंग उनके कंपनी के लिए बहुत ही ज़रूरी थी। श्रेया अपनी मॉम का कॉल रख कर रूम में आती है। बालकनी में कॉल अटेंड करने के लिए गई थी तो देखती है कि राघव और उसके साथ एक और आदमी शिव को देख रहे थे। दोनों ऑफिसर जा चुके थे। कोष्टक डॉट। उन दोनों का ध्यान जब श्रेया पर जाता है, वो कुछ कहते उससे पहले ही डॉक्टर के साथ नर्स अंदर आती है। डॉक्टर उन तीनों को बाहर जाने को कहते हैं और शिव को चेक करते हैं। उसकी कंडीशन स्टेबल थी पर उसे अब तक होश नहीं आया था। शिव के हॉस्पिटल रूम के बाहर राहुल, राघव और श्रेया खड़े थे।
राहुल श्रेया को हाय कहता है, श्रेया भी उसे ही कहती है। एक्चुअली राघव ने पहले ही श्रेया के बारे में राहुल को बता दिया था, तो राघव को पता चल गया था कि श्रेया उसकी होने वाली भाभी है, शिव उससे प्यार करता है। पहले तो वो शौक हो गया था, पर बाद में इतने दिनों से शिव के बदले हुए नेचर के वजह से उसे यकीन हो गया। वो शिव के लिए बहुत खुश था। श्रेया राहुल को हाय कहने के बाद राघव की तरफ देखती है, जैसे उससे पूछ रही हो ये कौन है। राघव श्रेया की सवाल भरी नजरों को देखकर समझ जाता है श्रेया उससे क्या पूछ रही है, तो वो उसे राहुल का इंट्रोडक्शन करा देता है। फिर राघव उन दोनों को खाने के लिए हॉस्पिटल में मौजूद कैफेटेरिया में लेकर चला जाता है। तीनों ही बिना मन के थोड़ा थोड़ा नाश्ता करते हैं। राघव श्रेया को घर जाने को बोलता है, क्योंकि श्रेया बहुत ही मुरझाई सी और थकी हुई लग रही थी। श्रेया उसे मना करना चाहती थी, पर राघव की बात समझ कर घर जाने के लिए तैयार होती है, क्योंकि अब किसी को भी शिव से मिलने की परमिशन नहीं थी। वैसे भी वो ये बैठकर क्या करती, तो उसे फ्रेश होकर आने को कह है। वो नाइट सूट में ही आई थी। डॉक्टर ने भी शिव की हालत में सुधार बताया था। उनके कहे अनुसार शिव जल्दी ही होश में आएगा, पर अभी उसे थोड़े टाइम के लिए उन्हें आईसीयू में रखा था। श्रेया एक बार शिव को देखकर राघव और राहुल से मिलकर अपने घर जाने के लिए निकलती है। राघव ने ड्राइवर को श्रेया को मेहरा विला छोड़ने के लिए कहा था। आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स। आज का एपिसोड आपको कैसा लगा ये कमेंट करके जरूर बताना। आपको ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना। स्टोरी में आगे क्या होता है जान के लिए देखिए अगला एपिसोड। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलना।